नमस्ते जी, नमस्ते, क्या हाल चाल है आपके? सर जी हम तो बहुत अच्छे हैं, आप बताइएगा। अभी बहुत बहुत बढ़िया है, प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। स्टार्ट करें? Yes sir. Composition scheme देखने के लिए हम जा रहे हैं। छोटी छोटी बहुत सारी बातें इसके अंदर की जाती हैं, तो आपके दिमाग में कोई किसी प्रकार की उलझन ना रहे, इसलिए बड़े ही सिस्टमेटिक वे से हम इसको डिस्कस करेंगे। पहले मैं आपको लिख के रिवाइज कराऊंगा, उसके बाद हम किताब से भी देखकर चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ सबसे पहले यह चेक किया जाता है कि जिससे आप बात कर रहे हो क्या वो person liable to pay tax है या नहीं है। अगर बंदा लाइबल टू पे टैक्स है फिर तो उससे हम आगे बात करेंगे, और अगर वो लाइबल टू पे टैक्स नहीं है तो ऐसे बंदे से हमें कोई किसी प्रकार की बात नहीं करनी है। रेगुलर स्कीम हम देख चुके हैं, now we are discussing composition scheme. तो जिसको जीएसटी भरना ही नहीं है उससे भला कैसी स्कीम पूछनी, ना रेगुलर की बात करेंगे ना कॉम्पोजिशन की बात करेंगे। जीएसटी ना भरने के पीछे कई सारे कारण हो सकते हैं। हो सकता है कि वो जो ट्रांजैक्शन कर रहा है वो गुड्स या सर्विस ना हो, हो सकता है वो सप्लाई ना हो, हो सकता है वो बंदा टैक्सेबल पर्सन ना हो, I mean to से उसका जो थ्रेशोल्ड टर्नओवर है थ्रेशोल्ड लिमिट के अंदर ही अपना टर्नओवर आ रहा हो, या फिर उसकी जो गुड्स या सर्विसेज है वो एग्जेम्प्टेड कैटेगरी के अंदर आ रही हो। तो नो में जाएगा तो बात खत्म। हाँ, अगर यस में आ रहा है तो फिर हम आगे उससे बात कर सकते हैं। हमने पूछा कि क्या आप इन सिक्स में से कोई एक है। सिक्स सिचुएशंस यहां पर देखी जाती हैं। अगर आप इनमें फॉल करते हैं तो फिर आपके लिए कॉम्पोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी, फिर आप रेगुलर स्कीम के अंदर ही धक्के खाइएगा। कौन-कौन सी वो सिक्स सिचुएशंस मैं आपसे बात करता हूं। पहले पॉइंट पर आता है यहां इंटर स्टेट सप्लाई। अगर आप इंटर स्टेट सप्लाई में इन्वॉल्व हैं तो आप कॉम्पोजिशन के लिए एलिजिबल नहीं हो सकते। दूसरे शब्दों में जो इंट्रा स्टेट सप्लाई है, जो उसमें एंगेज्ड हैं, वही व्यक्ति कॉम्पोजिशन स्कीम का लाभ ले सकते हैं। और ऑब्वियस सी बात है, हमारा ऑब्जेक्टिव है जो स्मॉल डीलर हैं उनको हेल्प करना। तो जिसका जो टर्नओवर है वो क्रॉस बॉर्डर जा रहा है, तो भाई आप कैसे उसको इस तरह से एस्टिमेट कर सकते हैं, तो उसके लिए अलाउड नहीं किया जाता है। नंबर दो, अगर मैं गुड्स फोकस्ड स्कीम की बात करता हूं जो कि टेन, वन और टू में फॉल करती है, इसमें हम लोग गुड्स फोकस्ड की बात करते हैं और टेन टू ए के अंदर हम लोग सर्विस फोकस्ड स्कीम की आपसे बात करके चलते हैं। तो गुड्स फोकस्ड के अंदर ध्यान दीजिए, आप सर्विस में डील करने वाले नहीं होने चाहिए। अगर सर्विस में डील करते हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं रह जाएंगे। लेकिन इसके कुछ एक्सेप्शंस जरूर हैं कि आप इन छोटी-मोटी सर्विसेज के अंदर डील कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप रेस्टोरेंट चला रहे हैं तो आप टेन वन और टू वाली जो कॉम्पोजिशन स्कीम है गुड्स फोकस्ड, उसका हिस्सा बन सकते हैं।
अगर कोई आप इंटरेस्ट ऑन लोन, एडवांस या डिपॉजिट कमा रहे हैं तब भी आप गुड्स फोकस्ड स्कीम को ले सकते हैं। और तीसरा कि आप छोटी मोटी मार्जिनल सर्विसेज दे रहे हैं जिसमें आपका 10% of turnover in the preceding financial year और 5 lakh rupees whichever is higher, अगर इस लिमिट तक आप छुटपुट सर्विस दे रहे हैं तब भी आप एलिजिबल हो जाएंगे टेन वन और टेन टू वाली कॉम्पोजिशन स्कीम के लिए, जो कि गुड्स फोकस्ड है। अगले पॉइंट पर यह आता है कि आप नॉन टैक्सेबल, जैसे डीजल पेट्रोल वगैरह हो गया, नॉन टैक्सेबल गुड्स के अंदर आप डील करने वाले नहीं होने चाहिए। अगर आप हैं तो आपको कॉम्पोजिशन स्कीम का लाभ नहीं मिल पाएगा। उसके बाद डी पॉइंट पर आता है अपना कि <clears throat> पहले एक पॉइंट हुआ करता था कि आप ई कॉमर्स के थ्रू गुड्स की सप्लाई आप नहीं कर सकते हैं। गुड्स या सर्विस की सप्लाई अगर आप करते हैं तो फिर आपको यहां पर जगह नहीं दी जाएगी। इसमें से ये गुड्स काट दिया गया है, सर्विस है। इसका मतलब ये हो गया आसान शब्दों में, जिस पर बेस्ड क्वेश्चन भी पूछा जाएगा आपसे, कि क्या एक व्यक्ति ऐसा है जो कि गुड्स की डील कर रहा है, ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू कर रहा है और अपना नॉर्मल बिजनेस भी करके चल रहा है, क्या ऐसा बंदा कॉम्पोजिशन स्कीम को ले सकता है? The answer is yes, ले सकता है। लेकिन सर अगर ऐसा बंदा हुआ जो कि यहां पर मान लीजिए सर्विसेज को ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू रूट आउट कर रहा है और बाकी अपना नॉर्मल तरीके से भी काम करके चल रहा है, क्या ये बंदा कॉम्पोजिशन के लिए ऑप्ट कर सकता है? The answer is no. Goods allow कर दिया गया है कॉम्पोजिशन स्कीम के अंदर कि आप ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू जाओगे तब भी कॉम्पोजिशन का लाभ आपको यहां पर दे दिया जाएगा। उसके बाद साहब अगला पॉइंट यहां निकल के आता है कि भाई आप मैन्युफैक्चरर नहीं होने चाहिए इन इन चीजों के। अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं, टोबैको, आइसक्रीम, पान मसाला, इरेटेड वाटर हो गया अपना, और लाइक ब्रिक्स हो गई, एंड, uh, लाइक uh, आपके ब्लॉक्स हो गए, टाइल्स हो गई, तो इस तरह की एक्टिविटीज़ में अगर आप एंगेज्ड हैं, मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, तो भी आप यहाँ पर अलाउ नहीं हो पाएंगे वैसे करके। और एफ पॉइंट पे आता है, अगर आप कैजुअल टैक्सेबल पर्सन हैं या एन आर टी पी हैं तो भी आपको इस स्कीम में जगह मिलने वाली नहीं है। ठीक है जी, तो सबसे पहले आपको ये चेक करना है। अगर आप यहाँ फॉल कर गए तो फिर आगे जाना ही मत, आपको रेगुलर मिलेगी, आपको कॉम्पोजिशन स्कीम का लाभ मिलने वाला नहीं है। दूसरी बात, इधर आते हैं हम कि मान लीजिए आप इन सिक्स में फॉल नहीं करते हैं तो यहाँ फिर आपका एक अनदर टेस्ट किया जाएगा और ये होगा आपका टर्नओवर टेस्ट। चेक करेंगे कि क्या आपका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर के अंदर जो टर्नओवर है वो 150 लाख या फिर 75 लाख को क्रॉस कर रहा है। अगर हाँ कर रहा है तो आपको जगह दी जाएगी रेगुलर स्कीम के अंदर, आप कॉम्पोजिशन का लाभ नहीं ले पाएंगे।
लेकिन अगर प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर के अंदर आपका जो टर्नओवर है वो लिमिटेड टू 150 लाख या 75 लाख है तो फिर आपको कॉम्पोजिशन स्कीम के अंदर आपका स्वागत है, यहाँ पर आपका वेलकम कर दिया जाएगा। पर इतने ज़्यादा खुश मत होइएगा, हमने जो लिमिट रखी है 150 लाख की या 75 लाख की, प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर को देखकर आपकी एलिजिबिलिटी हमने यहाँ पर सेट करी है, लेकिन आप कब तक एलिजिबल बने रहेंगे तो तब भी वही लिमिट अपनी काम करके चलेगी। यानी बात ऐसी है जैसे मान लीजिए यहाँ पर है, ये हो गया अपना प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर और ये है आपका करंट फाइनेंशियल ईयर। तो अगर आप यहाँ पर लिमिटेड रहे हैं 150 लाख या 75 लाख तक, तो इधर आकर एलिजिबल तो आप हो जाएंगे। लेकिन मान लीजिए ये आपका यहाँ पर पैमाना लगा हुआ है और यहाँ पर आपका 150 लाख ही पूरा हो जाता है, यहाँ से यहाँ तक डे वन से लेकर डे वन से लेकर आपका यहाँ पर 150 लाख पूरा हो जाता है, तो एक बैरियर यहाँ पर खींच दिया जाएगा कि बस बहुत हो गया, आप यहीं तक एलिजिबल रहेंगे कॉम्पोजिशन स्कीम के अंदर। तो यहाँ कॉम्पोजिट रेट से टैक्स भर के चलेंगे और अगले वाले फेज के लिए साल में जो बचा हुआ साल उसमें जो टर्नओवर होगा उसमें आपको रेगुलर स्कीम का सामना करना पड़ेगा, राइट। यहाँ पर एक गलती बिल्कुल भी मत कर देना। हो सकता है कि आपका इधर आकर कोई नया रजिस्ट्रेशन रहा हो तो टर्नओवर पिछले साल में आपका जीरो इधर रहा होगा, ठीक। तो यहाँ पर आकर जब आते हैं आप तो पहली बार अपना काम धंधा करके चल रहे हैं, तो क्या कॉम्पोजिशन के लिए एलिजिबल हो जाएंगे? हाँ, एलिजिबल हो जाएंगे, क्योंकि आपका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल टर्नओवर में जो टर्नओवर है वो 150 लाख या 75 लाख से ऊपर नहीं, तो एलिजिबिलिटी तो आपको मिल जाएगी। पर आपका मान के चलिए जीरो लेवल यहाँ है, 20 लाख यहाँ पूरे होते हैं, 150 लाख यहाँ पूरे होते हैं और 200 लाख आपके इधर आकर यहाँ पूरे हो जाते हैं। तो मैं जब ये कैलकुलेट करूंगा कि आपके 150 लाख कहाँ पूरे हुए, तो यहाँ दिख रहा है मुझे, वो डे वन से काउंट करके चलूंगा और उसके बाद मुझे रेगुलर स्कीम के अंदर आना पड़ जाएगा ऐसे करके। तो यहाँ रहूंगा रेगुलर में, क्या इस पूरे में मैं कॉम्पोजिशन स्कीम में रहूंगा? ये गलती मत कर देना। आप यहां से यहां तक तो टैक्स भरने के लायक ही नहीं है, आपको जीएसटी भरना ही नहीं है। और जब हमें पता है कि जीएसटी हमें भरना ही नहीं होता है तो no question of composition scheme या रेगुलर स्कीम वैसे करके, ठीक है। अब जो बाकी पीरियड आपका यहां से यहां तक का बचेगा, यहां आपको जीएसटी भरना है और इस पीरियड के लिए आप अपनी कॉम्पोजिशन स्कीम का लाभ ले सकते हैं। तो यहां पर कॉम्पोजिशन स्कीम लगेगी, उसके बाद फिर आपकी रेगुलर स्कीम को यहां पर अप्लाई करवा दिया जाए। बोलेंगे राधे राधे, ठीक है राधे, हाँ सर जी एकदम ठीक है, कोनो दिक्कत वाली बात नहीं है। तो पिछले साल को देखकर करंट ईयर में एलिजिबिलिटी तय करी गई और करंट ईयर में कब तक बने रहेंगे ये हमारी वही लिमिट काम करती है 150 लाख या 75 लाख रुपए की। लेकिन ध्यान दीजिएगा ये डे वन से काउंट की जाएगी ऑलवेज, चाहे आपका रजिस्ट्रेशन नया है या आपका रजिस्ट्रेशन पुराना है। Right baby, yes sir.
सर 75 लाख की लिमिट कहां लगती है? 75 लाख की लिमिट लगती है आपकी 8 स्टेट के अंदर। अब 8 स्टेट कौन-कौन से हैं? इसमें मणिपुर आता है, मिजोरम आता है, नागालैंड आता है, त्रिपुरा आता है, और साथ में इसमें आपके 4 और स्टेट आते हैं, जिसमें अरुणाचल प्रदेश है, जिसमें आपका उत्तराखंड है, और इसमें आपका मेघालय है और सिक्किम है। हम्म, तो अरुणाचल, उत्तराखंड का अरुण था और सिक्किम की मेघा थी। तो ऐसे करके यहाँ पर ये 8 स्टेट आपके आ जाते हैं जहाँ पर 75 लाख की लिमिट लगाई जाती है। आपको दिखने में दोनों लिमिट अलग-अलग लग रही होंगी कि यार यहाँ 150 लाख है या 75 लाख है, पर वास्तव में लिमिट अलग नहीं है, लिमिट एक ही है। वो कैसे कि ये पहाड़ी एरिया है, दुर्गम एरिया है, तो यहाँ पर 75 लाख का बिजनेस अगर आपने कर लिया तो इट इज इक्विवेलेंट टू कि मैदानी एरिया में आपने 150 लाख का बिजनेस किया। तो वहाँ बड़ा विषम परिस्थितियां होती हैं बिजनेस करने के लिए, तो 75 लाख का बिजनेस बहुत बड़ा बिजनेस वहां पर माना जाता है। It is equivalent to 150 lakh in the plain area, right? Okay जी, तो ऐसे करके हमारी बात यहां पर होती है और उसके बाद फिर हम और आगे बढ़ते हैं। जब आप ये सिलेक्शन करके चलते हैं कि आपको रेगुलर स्कीम में जाना है या फिर कॉम्पोजिशन में जाना है, सर क्या अपने हाथ की बात होती है? देखिए, अगर आपको जीएसटी भरना है तो ये आपकी चॉइस है कि आप रेगुलर में मूव करें या फिर कॉम्पोजिशन में मूव करें, ठीक है। लेकिन अगर आप एक लिमिट से ऊपर चले गए हैं तो फिर आपको ये रेगुलर का ऑप्शन ही रह जाता है। यानी कि जो छोटे व्यापारी हैं उनके लिए दोनों दरवाजे खुले हैं, यहां रहिए या यहां रहिए। लेकिन जो 150 लाख से ऊपर वाले व्यापारी हैं उनके सिर्फ एक ही ऑप्शन होता है रेगुलर का। तो छोटे व्यापारी जब भी ये चुनाव करेंगे कि रेगुलर में जाऊं कि कंपोजिशन में जाऊं, तो ये जो चुनाव होगा उनका वो ऑल इंडिया बेसिस पर कराया जाएगा, और वो भी पैन बेस्ड। एक पैन पर ऑल इंडिया में जितने भी आपके बिजनेस हैं, या तो सबके लिए आपको कॉम्पोजिशन स्कीम को ऑप्ट करना पड़ेगा या फिर सबके लिए आपको रेगुलर में जाना पड़ेगा। आप इसे कस्टमाइज नहीं कर सकते। जैसे मान लीजिए यहां पर मिस्टर एक्स है और उनका अपना ये पैन रखा हुआ है और इनका जो बिजनेस है वो अलग-अलग स्टेट में है, यूपी में भी है, महाराष्ट्र में भी है, पंजाब में भी है, अलग-अलग बिजनेस प्रमाइसेस भी इनके हैं। सर ये पर छोटा बिजनेसमैन कैसे हुआ? अरे ठेली लगाता है, सब्जी की ठेली लगाता है ये, ठीक है। तो जो टर्नओवर इसका 20 लाख से ऊपर जा रहा है ऑल इंडिया का, तो रजिस्ट्रेशन के लायक तो ये हो जाता है। तो ऐसे में क्या ये बंदा ऐसा कर सकता है कि you love me you love me not, I mean to say कि इसके लिए तो कंपोजिशन, इसके लिए रेगुलर ले लूं, इसके लिए कंपोजिशन, इसके लिए रेगुलर, इसके लिए कंपोजिशन, क्या प्रीमाइसिस वाइज कस्टमाइजेशन कर सकता है? नो। क्या वो स्टेट वाइज कर सकता है कि यूपी के लिए रेगुलर ले लूं, एमपी महाराष्ट्र के लिए कंपोजिशन ले लूं, इसके लिए रेगुलर ले लूं, कैसे कर सकता है? ये भी पॉसिबल नहीं। ये फैसला इधर आके लिया जाएगा ऑल इंडिया बेसिस पर, एक पेन से लिंक जितने भी रजिस्ट्रेशन हैं उन सब पे, या तो सबके लिए रेगुलर लीजिए या सबके लिए यहां पर आप कॉम्पोजिशन ही लेकर चलेंगे। आपको ये पहले ही चूज करना होता है, वैसे करके बोल देते हैं।
तो अगर आप इन लाइबल टू पे जीएसटी भी हैं और छह तरह की सिचुएशंस में फॉल नहीं करते हैं और आपका जो टर्नओवर पिछले साल में वो डेढ़ सौ लाख या पचहत्तर लाख तक लिमिटेड है, तो कॉम्पोजिशन स्कीम के अंदर आपका वेलकम कर दिया जाता है। और जब यहां आपका ये वेलकम किया जाएगा तो दरवाजे खुलने के बाद जैसे ही इधर आके ये डोर ओपन होता है, डोर ओपन होने के बाद आपको यहां पर क्या दिखने वाला है, यहां सबसे पहले आपको दिखेगा कि भैया जी आपके जो रेट ऑफ टैक्स है जो कि मुद्दे की चीज है वो आपके बड़े ही कम यहां पर दिए हुए हैं। वो कैसे करके, अगर आप एक मैन्युफैक्चरर हैं तो रेट आपका वन परसेंट है, अगर आप एक रेस्टोरेंट वाले हैं तो रेट आपका पांच परसेंट का है, अगर आप ट्रेडर हैं और साथ में लाइक अदरवाइज कुछ छिटपुट सर्विस भी दे रहे हैं तो या मार्जिनल सर्विसेज की अगर बात करके चल रहे हैं तो वहां पर आपका रेट वन परसेंट का लिया जाता है। सबसे अहम बात यह है कि जो वन परसेंट होगा वो वन परसेंट प्लस होगा ऑफ किसका, टैक्सेबल प्लस एग्जेम्प्टेड दोनों का लिया जाएगा। ऐसे यहाँ पे टैक्सेबल प्लस एग्जेम्प्टेड दोनों का ही लिया जाएगा, वैसे करके बोलते हैं। सर ये तो गलत हो गया ना, जो एग्जेम्प्टेड है वो तो एग्जेम्प्ट हो गया, उस पर टैक्स क्यों मांग रहे हैं? मैं आपको बताता हूं। देखिए जो रेगुलर स्कीम के अंदर आपके रेट होते हैं वो पांच परसेंट का है, बारह परसेंट का है, अठारह परसेंट का है, अट्ठाईस परसेंट का है, ठीक है, और जीरो परसेंट भी वहां पर होता है या निल रेट भी अपना होता है। तो जब हम बात करते हैं कॉम्पोजिशन रेट के अंदर, अगर मान लीजिए किसी प्रोडक्ट का नॉर्मल रेट पांच परसेंट का है, फिर भी उस पर कॉम्पोजिशन रेट वन परसेंट है, किसी पे बारह है तब भी वन परसेंट है, किसी पर अट्ठाईस अठारह है तब भी वन परसेंट है, किसी पर अट्ठाईस है तब भी वन परसेंट है, किसी पे जीरो है तब भी यहां पर वन परसेंट ही रहेगा, यानी एग्जेम्प्टेड पर भी आपका वन परसेंट ही लिया जाएगा। जहां तक सवाल है ट्रेडर और अदर मार्जिनल सर्विसेज के रिस्पेक्ट में, तो वन परसेंट ऑफ यहां पर पहले हुआ करता था टैक्सेबल प्लस एग्जेम्प्टेड, लेकिन बाद में ये चै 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 रोने लगे, गाने लगे, इसलिए इनके लिए सिर्फ टैक्सेबल का ही कर दिया गया है। नोट इट, नोट इट, ये सिर्फ टैक्सेबल का है, बाकी सब में टोटल टर्नओवर का लिया जाता है वन परसेंट या फाइव परसेंट। जहां तक सवाल है ये वन परसेंट फाइव परसेंट सुविधा की दृष्टि से बोल देते हैं वन परसेंट या फाइव परसेंट, प्रैक्टिकली तो ये ऐसे करके point five plus point five is equal to one percent, two point five plus two point five is equal to five percent और point five plus point five is equal to one percent. क्योंकि हम इंट्रा स्टेट में बात कर रहे होते हैं, इंटर स्टेट की यहाँ जिक्र ही नहीं होता है, और जो वन परसेंट फाइव परसेंट रेट है ये आपके कंबाइंड रेट यहाँ पर दिए हुए हैं, इसलिए आप इनको बोल के चलेंगे point five plus point five and two point five plus two point five की यहाँ पर बात करी जाएगी। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। दूसरी बात ये कि यहां पर आकर चूंकि आपको कॉम्पोजिशन की बात करके चल रहे हैं तो यहां आप इनवॉइस रेज नहीं कर सकते। इनवॉइस ऐसे होता है और साथ में एक डॉक्यूमेंट होता है बिल ऑफ सप्लाई आपका यहां पे रखवाया जाता है। इनवॉइस के अंदर एक वैल्यू ली जाती है और साथ में यहां पर जीएसटी भी चार्ज किया जाता है, इसके ऊपर आकर ये इनवॉइस होता है। बिल ऑफ सप्लाई के अंदर you have no right to charge GST, इसमें सिर्फ वैल्यू वैल्यू लिखी जाती है, जीएसटी का कोई भी जिक्र इसके अंदर नहीं किया जाता है वैसे करके। तो कॉम्पोजिशन स्कीम के अंदर बोला गया है कि आप ये यहां पर लेकर चलेंगे। इसकी इंटरप्रिटेशन ये हो जाती है कि जो वन परसेंट या फाइव परसेंट की आपसे बात की जा रही है, you can not charge, you can not charge, आप चार्ज कर ही नहीं सकते because you are issuing bill of supply, आप उसे चार्ज नहीं कर सकते। जो भी वैल्यू आपकी आएगी बस वही लेके चलेंगे, अलग से कुछ भी चार्ज नहीं कर सकते। सर मान लीजिए अगर हमारी ये वैल्यू दो लाख रुपए की आती है तो यहां पर जीएसटी कैसे कंप्यूट किया जाएगा? जीएसटी कंप्यूट करने के लिए क्या हम ऐसे करेंगे कि दो लाख इंटू वन बाई एक सौ एक कि इसमें मान के चले कि जीएसटी शामिल है दो लाख के अंदर ही, या फिर ऐसे करके चलेंगे दो lakh into one divide by hundred, ऐसे करके चलेंगे। बाबू ऐसे करके चलेंगे। आप ऐसी अजम्पशन नहीं ले सकते हैं कि दो लाख के अंदर जीएसटी शामिल है, क्योंकि लॉ में साफ ये बताया गया है कि you have no right to collect GST, आप कह के जीएसटी नहीं ले सकते हैं। हालांकि जो सप्लायर होता है उसके दिमाग में चीज होती है कि उसे जीएसटी वन परसेंट अपनी पॉकेट से भरना है, तो कहीं ना कहीं वो प्राइस को हाइक करके चलता है, लेकिन हम मुंह पे नहीं कह सकते कि आपने जीएसटी इसमें चार्ज कर लिया है। तो आप ऑलवेज जो भी टर्नओवर आएगा उस पर सिंपल वन और डिवाइड बाई हंड्रेड ये फॉर्मूला अप्लाई करके चलेंगे, और जो भी आपका अमाउंट निकल के आएगा, कितना आएगा यहाँ पे दो हज़ार, तो दो हज़ार रुपये का जीएसटी आपका निकल के आएगा, ये अपनी पॉकेट से आप इसे भर देंगे वैसे करके। अगली बात यहां पर यह है, चूंकि आप चार्ज भी नहीं कर रहे हैं तो आप आईटीसी वाईटीसी का झगड़ा भी छोड़िए, तो कितना आसान है ना, कोई आउटपुट जीएसटी कलेक्ट करना है, ना कोई आईटीसी बुक करना है, ना कोई सेटअप करना है, कलेश ही खत्म। आपको आईटीसी यहां पर बुक नहीं करने दिया जाएगा। एक काम करें, क्वेश्चन का जवाब देना अपने दिमाग पर लोड लेकर, ठीक है। मान लीजिए आप यूपी गाजियाबाद के अंदर अपनी छोटी सी दुकान चला रहे हैं, आप अपनी खरीदारी कहां से करके लाते होंगे? शायद होलसेलर से। जैसे मान लीजिए कपड़े का व्यापार है तो आप दिल्ली जाते होंगे, चांदनी चौक जोगीवाड़ा नाम की जगह है जहां पर होलसेल का साड़ियों का बिजनेस है, वहां से लेकर आ रहे होंगे। या आपका ड्राई फ्रूट्स का बिजनेस है तो दिल्ली के खारी बावली जगह से आप ड्राई फ्रूट्स लेकर आ रहे होंगे। तो वो जो बंदा आपको यहां पर बिलिंग करेगा तो ऑब्वियसली बात तो टैक्स इनवॉइस देके चलेगा आपको। हाँ, ये टैक्स इनवॉइस आपको यहां पर देकर चलेगा जिसमें वैल्यू आपकी आ रही होगी हंड्रेड रुपीज की, और जिसमें सपोज करो जीएसटी अपना अट्ठारह परसेंट का यहां पर आ रहा होगा, एक सौ अट्ठारह की बात हो रही होगी। जब आपको अठारह रुपए का आईटीसी नहीं मिलेगा तो आपकी जो कॉस्ट पड़ेगी वो एक सौ अट्ठारह रुपए की यहां पर पड़ने वाली है। आप ज्यादा खुश मत होइएगा कि कंपोजिशन तो बहुत मजे की चीज है भाई साहब, यहां तो एक परसेंट ही भरना पड़ रहा है, एक परसेंट तो ये है ही है, साथ में ये जो पीछे से अट्ठारह रुपए का आपको आईटीसी नहीं मिला, ये भी तो आपकी कॉस्ट का पार्ट बन गया, ये भी इसका, इसका लोड भी तो आगे जाके हिट मारेगा। तो आगे तो ये बिल्ली बैठी हुई है लेकिन पीछे से ऊंट भी तो आ रहा है, जबकि रेगुलर स्कीम के अंदर पीछे से ऊंट नहीं आ रहा होता है, वो सिर्फ आउटवर्ड साइड पे जो जीएसटी ग्रॉस अपना बना है उसमें से आईटीसी घटा दीजिए, बात खत्म हो जाती है। लेकिन यहां पर ये पीछे से ऊंट भी धक्के मार रहा होता है और आगे बिल्ली यहां पर ये बैठी हुई है, तो बिल्ली प्लस ऊंट ये अल्टीमेटली आपको पे करना होता है। और दूसरी बात यह है कि अगर आप एक बी टू बी सप्लायर हैं, यानी कि आप जो हैं जो कॉम्पिटिशन स्कीम को ऑप्ट करने की सोच रहे हैं, अगर वो बी टू बी सप्लायर हैं तो रेसिपिएंट आदमी को आपके द्वारा इशू किए गए बिल ऑफ सप्लाई के बेस पर आईटीसी अवेलेबल नहीं हो सकता है, क्योंकि आपने उसे जीएसटी चार्ज किया ही नहीं है। आपने जीएसटी चार्ज किया ही नहीं तो उसको आईटीसी भला कैसे मिलेगा? लेकिन अल्टीमेटली आपने जो वैल्यू चार्ज करी है इसके अंदर कहीं ना कहीं पिछले वाला अट्ठारह परसेंट भी शामिल है और कहीं ना कहीं आप अपने दिमाग में वन परसेंट की फिगर भी होती है, उसका इंपैक्ट भी इसके अंदर डाल रहे होते हैं। तो सामने वाला जो कस्टमर है उसकी जेब पर लोड तो पड़ रहा है बट उसको बेचारे को आईटीसी ना मिल पा रहा है। इसलिए ध्यान दीजिएगा, अगर आपकी रजिस्टर्ड क्लाइंटेज है तो फिर आपको कॉम्पिटिशन स्कीम लेने का कोई भी फायदा होने वाला नहीं, because वो आपके पास आने वाला नहीं है। तो बेसिकली जो छोटे मोटे रिटेलर्स होते हैं जिनका mostly sale B to C वाला ही होता है, ये उन लोगों के लिए बेनिफिशियल यहां पर आकर हो जाती है। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे।
कि भाई जो भी आपका टर्नओवर बनता है एक फिक्स परसेंटेज है, टैक्स जमा कीजिए और बात खत्म, वैसे करके यहां पर बोल दिया जाता है मालिक। ठीक है सर जी, कोनो दिक्कत वाली बात नहीं है। <clears throat> उसके बाद जो कंप्लायंसेस आपके होते हैं, तो यहां पर क्या G S T R one आपको भरना होता है, जी वन नहीं भरना होता, यहां पर आपको C M P zero eight भरना होता है और वो भी क्वार्टरली फ्रीक्वेंसी पर 18 तारीख तक भरना होता है। क्या यहां पर G S T R three भी फाइल करना होता है? जी नहीं, यहां पर आपको G S T R four file करना होता है, वो भी आपको एनुअल फ्रीक्वेंसी पर देना होता है। और एनुअल फ्रीक्वेंसी पर आ, साल खत्म हो गया तो साल खत्म होने के थर्टीएथ अप्रैल जो आ रहा होगा वहां पर आपको ये देना होगा। और जहां पर सवाल है जीएसटी का पेमेंट करना, तो रेगुलर स्कीम के अंदर जीएसटी का पेमेंट मंथली फ्रीक्वेंसी पे किया जाता है, लेकिन यहाँ मंथली नहीं होगा। यहाँ जीएसटी का जो पेमेंट आपसे करवाया जाएगा वो एक क्वार्टरली फ्रीक्वेंसी पर, जब G S T C M P zero eight form भर रहे हैं उस वक्त आप यहां जीएसटी का पेमेंट करके चलेंगे। आपको lesser books of account maintain करने की आवश्यकता पड़ेगी। तो इतनी सारी सुविधाएं कंप्लायंसेस वाइज अदरवाइज आपको ढेर सारी सुविधाएं यहां पर दी हुई हैं। साथ में जो बिल ऑफ सप्लाई आप अपना इशू करके चलते हैं ना, तो उस पर आपको लिखना होता है मोटा मोटा करके कि you are a composite dealer और आपको अपने कस्टमर से जीएसटी वसूल करने का कोई भी राइट नहीं, ताकि कस्टमर को आप बेवकूफ ना बना सको। Because past में प्रैक्टिस में देखने में मिला था कि व्यक्ति कंपोजिट डीलर है लेकिन वो अपने कस्टमर्स को बेवकूफ बनाकर अठारह परसेंट का जीएसटी या बारह परसेंट का जीएसटी चार्ज करके अपनी पॉकेट में रख रहा है और सरकार को एक परसेंट दे रहा है। तो कस्टमर अवेयर रहे। अगर इस बिल ऑफ सप्लाई पर लिखा है कि मैं एक कंपोजिट डीलर हूं और मुझे जीएसटी चार्ज करने का अधिकार नहीं है, तो ऐसे लिख के क्या उसमें जीएसटी चार्ज कर लेगा? The answer is no, नहीं कर पाएगा। और इसके लिए कई सारे सर्वे हुए और लोग पकड़े भी गए और खूब सारी उनकी कटाई और धुलाई भी हुई ढंग से। ठीक है जी, वैसे करके यहां पर बोल देते हैं। तो इतने सारे कंप्लायंस दिए गए हैं, तो अच्छी चीज है, लेकिन अच्छी उनके लिए जो छोटे व्यापारी हैं वाकई में और जिनकी रजिस्टर्ड क्लाइंटेज नहीं है, ये उनके लिए तो फायदेमंद है। जिनकी रजिस्टर्ड क्लाइंटेज है उनके लिए कतई सी भी ये फायदेमंद होने वाली नहीं है। और बेसिकली जिनको हमारा टारगेट था बस उन्हीं के लिए बनाना, तो वहीं पर इसका बेनिफिट मिला है। तो ये थी आपकी गुड्स फोकस्ड कॉम्पोजिशन स्कीम, ऐसे करके मालिक। आइए अब चलते हैं बुक की तरफ, चलें? यस सर, यस। तो देखते हैं यहाँ पे आके, तो लिखा हुआ analysis of concept of composition scheme. What is composition scheme? ये एक ऑप्शनल मेथड आपको दिया गया है, छोटे व्यापारियों के लिए ऑप्शन है, चाहो तो कॉम्पोजिशन में रहो, चाहो तो रेगुलर के अंदर रहो। बड़े व्यापारियों के लिए नहीं है, उनके लिए सिर्फ रेगुलर ही है। पैन बेस्ड स्कीम है आपकी ये, ऑल इंडिया में या तो सबके लिए अपनाइए रेगुलर या सबके लिए अपनाइए आप कॉम्पोजिशन स्कीम, ऐसे करके बोल दिया जाता है।
छह तरह की सिचुएशंस में ये अवेलेबल नहीं होती है। कौन-कौन सी? अगर आप इंटरस्टेट में डील कर रहे हैं, अगर आप सर्विस में डील कर रहे हैं, इसको हम बॉयज हॉस्टल की तरह लेके चलते हैं कि बॉयज हॉस्टल है तो बॉयज हॉस्टल में सर्विस यानी कि लड़की नहीं रह सकती है। हाँ, कुछ रह सकती है, खाना बनाने वाली रह सकती है, काम वाली रह सकती है, छोटी बच्ची यहां पर रह सकती है, लिमिटेड वैल्यू सर्विसेज या मार्जिनल सर्विस की हम बात कर रहे हैं वो रह सकती है। टेन परसेंट और five lakh whichever is higher. ठीक। Supplier of non taxable goods, supplier of non taxable goods है वो यहां नहीं रहेंगे। सप्लाई पर्सन हु सप्लाई, यहां से गुड्स काट देना। Supply the person who supply services through e commerce operator, अगर आप ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू सर्विसेज दे रहे हैं तो आप कॉम्पोजिशन के लिए एलिजिबल नहीं हैं। अगर आप ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू गुड्स की डीलिंग कर रहे हैं तो आप एलिजिबल हो जाएंगे। Manufacturer of specified goods, tobacco, ice cream, pan masala, aerated water and bricks, blocks and tiles. और अगर आप नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन या फिर कैजुअल टैक्सेबल पर्सन है तब भी आप एलिजिबल यहां पर नहीं रहेंगे। अब बात करते हैं कि अगर आप इन सिक्स में फॉल नहीं करते हैं तो फिर आपका टर्नओवर टेस्ट कराया जाएगा। डेढ़ सौ लाख या पिचहत्तर लाख तक अगर आप सीमित हैं तो ही एलिजिबल होंगे, अदरवाइज नहीं होंगे। पिचहत्तर लाख की लिमिट मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड, मेघालय, सिक्किम के अंदर लगाई जाती है। और ये आपकी तब तक आप कॉम्पोजिशन स्कीम का हिस्सा बने रहेंगे जब तक कि आप, जब तक कि आप, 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 आप इस एक सौ पचास लाख या पचहत्तर लाख के दायरे में रहते हैं। Once the person eligible for composition scheme, he will remain eligible only up to one fifty या सेवेंटी फाइव लाख तक एलिजिबल रहेगा। और ये जो काउंटिंग हम करके चल रहे हैं अपनी, इस काउंटिंग के अंदर मालिक ये जीरो डे से अपनी काउंटिंग करी जाएगी यहां पर आकर, ठीक है जी। तो डे वन से इसकी काउंटिंग कराई जाएगी और उसके बाद यहां पर देखते हैं जो रेट्स हैं कॉम्पोजिशन स्कीम के अंदर। मैन्युफैक्चरर हो गया आपका ये वन परसेंट का, रेस्टोरेंट फाइव परसेंट और ये वन परसेंट, ये ऑल का है, टैक्सेबल एग्जेम्प्टेड ये भी ऑल का है, लेकिन ये सिर्फ टैक्सेबल का है। इनवर्ड सप्लाई आप ले रहे हो, चाहे एनसीएम के अंदर ले रहे हो चाहे आरसीएम के अंदर ले रहे हो, यहां पर आपका जो रेट आएगा वो साहब रेगुलर रेट ही आएगा। उसके पीछे कारण क्या है? मान लीजिए आप यूपी गाजियाबाद के अंदर हैं और यहां दिल्ली होलसेलर के पास से आपको सामान लेकर आ रहे हैं और वो एनसीएम यानी कि फॉरवर्ड चार्ज के अंदर जीएसटी बनता है, तो अपना इनवॉइस यहां पर जनरेट करेगा बंदा सौ रुपये प्लस अट्ठारह रुपये, तो ऑब्वियस सी बात है वो तो अपना टैक्स भरेगा अठारह के हिसाब से, है ना।
तो यहां पर आकर आपका लोड तो पड़ता ही है अट्ठारह रुपए का, खैर क्योंकि आपको आईटीसी वगैरह तो मिलते हैं नहीं। पर मेरा प्रश्न ये कि अगर मान लीजिए ये यही इनवर्ड सप्लाई एनसीएम में ना होकर आरसीएम के अंदर हो गई और दूसरे वाले बंदे का टैक्स आपको भरना पड़ गया, तो आप वन परसेंट से भरेंगे कि अट्ठारह से भरेंगे? तो बता रहे हैं भाई साहब यहां तो हम ना अट्ठारह से भर के चलेंगे, क्योंकि हम अपनी लायबिलिटी को पे ऑफ नहीं कर रहे हैं, हम किसी दूसरे की लायबिलिटी को पे ऑफ कर रहे हैं जिस पे सरकार को भरोसा नहीं रह गया है। वैसे करके ये सारी बात आपकी थ्योरी यहां पर दे रखी है कि आईटीसी नहीं मिलेगा, बिल ऑफ सप्लाई इशू करोगे, है ना, आरसीएम सप्लाई ले रहे हो तो आपको रेगुलर रेट ऑफ टैक्स ही भरना पड़ेगा, क्वार्टरली पेमेंट रिटर्न्स हैं, फ्रॉडुलेंट इंटेंट हुआ तो ऐसी की तैसी कर दी जाएगी। मतलब कि आप कॉम्पोजिशन स्कीम के लिए एलिजिबल तो थे नहीं, लेकिन फिर भी आप कॉम्पोजिशन स्कीम के अंदर जाकर बैठे हो। जैसे राहु और केतु पहुंच गए थे अमृत वाली लाइन के अंदर जाकर तो सर काट दिए गए थे, तो ऐसे ही यहां पर सिर तो नहीं काटेंगे, लेकिन हाँ जीएसटी रिकवर किया जाएगा, इंटरेस्ट लिया जाएगा, पेनल्टी की बात करी जाएगी, नोटिस डिमांड ऑर्डर सब कुछ ऐसे की तैसे सेक्शन 73 सेक्शन 74 मुटाटिस मुटेंडिस अप्लाई कर दिए जाएंगे। यहां पर कुछ आपके क्वेश्चन आंसर की प्रैक्टिस के लिए दे रखे हैं, लेकिन ध्यान दीजिएगा जब भी इंटरेस्ट का जिक्र आएगा, इंटरेस्ट को हम कभी भी किसी भी कैलकुलेशन का हिस्सा नहीं बनाते हैं, इसको ऑलवेज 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 इग्नोर किया जाएगा। और एक और सबसे बड़ी गलती आपसे हो सकती है, उस चीज का ध्यान रखिएगा कि जो हम सिक्स सिचुएशंस अपनी देख के चलते हैं, ये छह सिचुएशंस हमारी करंट फाइनेंशियल ईयर की हैं। करंट फाइनेंस, जैसे मान लीजिए इंटरस्टेट की बात कर रहे थे कि इंटरस्टेट सप्लाई आप नहीं कर सकते हैं, तो भाई आप पिछले साल में आपने कुछ भी कांड कर रखे हो वो उससे मैटर नहीं करता है, हाँ वो मैटर नहीं करता है। करंट ईयर में आप छह में से कहीं पर भी फॉल नहीं करने चाहिए, ये आपको ध्यान में रखने वाली बात है, या एग्जाम में आप गलती कर सकते हो। उसके बाद फिर आपकी सर्विस फोकस्ड स्कीम आ जाती है और वो बिल्कुल वैसी ही है जैसी आपकी गुड्स फोकस्ड है, बट स्टिल दोनों को मैंने कंपेयर किया साइड बाय साइड, तो कंपैरिजन में क्या निकल के आता है, यहां पर रहता है अपना डेढ़ सौ लाख और पचहत्तर लाख की लिमिट की बात होती है, लेकिन यहां पर पचास लाख और पचास लाख, आई मीन टू से कि यहां पहाड़ी एरिया में भी लिमिट पचास लाख की रहती है। सर ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है, देखिए गुड्स में और सर्विस में अंतर होता है। गुड्स में अगर डील कर रहे हो पहाड़ी एरिया में जाकर तो बड़ा मुश्किल होता है फैक्ट्री डालना पहाड़ी एरिया में, पहाड़ के ऊपर फैक्ट्री है, सो, सो सोच के देखो जरा आप, ट्रांसपोर्टेशन सबसे ज्यादा वहां दिक्कत ट्रांसपोर्टेशन की होती है, तो वहां पचहत्तर लाख का बिजनेस आपके नॉर्मल एरिया के डेढ़ सौ लाख के बिजनेस के बराबर हो जाता है। लेकिन अगर मुझे बताइए मैं अपना स्टूडियो हिमालय की चोटी पर जाकर बना देता हूं, क्या मुझे कोई आफत आएगी? और ज्यादा मजा आएगा, चारों तरफ वादियां ही वादियां होंगी, फुल ऑफ ऑक्सीजन होगी। सर सिग्नल आएंगे? नहीं, एयरटेल हर जगह सिग्नल देता है, पहाड़ों में समंदर में हर जगह मिलते हैं उसके, बताते हैं जैसे कि एड में वो सिग्नल भी आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो <clears throat> वहां सर्विस देने में कोई आफत नहीं आ रही है, इसलिए सर्विस के लिए चाहे आपका पहाड़ी स्टेट हो या अदरवाइज हो, लिमिट पचास लाख की ही रहेगी। यहां पर देखते हैं one percent, five percent, one percent की बात करते हैं, बट यहां पर सिक्स परसेंट की बात की जाती है। यहां सिक्स परसेंट का ब्रेकअप थ्री प्लस थ्री है, जैसे वहां पर पॉइंट फाइव प्लस पॉइंट फाइव था, यहां पर थ्री प्लस थ्री है। आप देख के बताइए दोनों में से मोर अट्रैक्टिव स्कीम कौन सी है?
सर दोनों के अंदर मोर अट्रैक्टिव की अगर बात करके देखोगे तो आपकी ये ज़्यादा है, क्योंकि इसमें आप को ज़्यादा लंबे समय तक कॉम्पोजिशन स्कीम के अंदर रह सकते हैं और दूसरी बात ये है कि यहाँ पर टैक्स रेट भी कम है। जबकि सर्विस फोकस्ड स्कीम के अंदर हम देख रहे हैं कि उसमें लिमिट आपकी सिर्फ 50 लाख की ही है और रेट ऑफ टैक्स भी आपका वहां पर हायर दिया हुआ है। इसलिए ये बॉयज हॉस्टल उसको बुलाया जाता है। बॉयज हॉस्टल ज़्यादा अट्रैक्टिव और ये आपका गर्ल्स हॉस्टल है जहां पर सर्विसेज के लिए बनाया गया है। बाकी जो छह प्रकार के लोग थे, छह प्रकार के लोग यहां पर भी कॉमन अपने रखे गए हैं। और कौन-कौन इसमें जा सकते हैं? बॉयज हॉस्टल में कौन-कौन रह सकता है? लड़के रह सकते हैं, हाँ लड़के रह सकते हैं। लड़कियां नहीं रह सकती, लेकिन कुछ रह सकती हैं। कुछ मतलब जो खाना बनाने वाली है वो रह सकती है, काम वाली है वो रह सकती है, और छोटी बच्ची रह सकती जिसकी उम्र 10 साल तक सीमित हो वो रह सकती है। ठीक, जैसे मान के चलिए भाई, मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं कि एक ब्रो है और एक सिस है, ठीक है। ब्रो की उम्र 20 साल है, सिस्टर की उम्र 6 साल है, 6 बरस की है, बहुत छोटी है। इनके लिए ज्यादा सूटेबल हॉस्टल कौन सा रहेगा, बॉयज हॉस्टल या गर्ल्स हॉस्टल? सर सिस्टर की उम्र बहुत कम है इसलिए इनके लिए ज्यादा सूटेबल रहेगा बॉयज हॉस्टल, ठीक। लेकिन अगर मैं चेंज करूं कि ब्रो की उम्र 20 साल है और सिस्टर की जो उम्र है वो 18 ईयर्स है, ऐसे में अगर इकट्ठे इनको रहना है तो कौन सा हॉस्टल ज्यादा सूटेबल रहेगा, बॉयज हॉस्टल या गर्ल्स हॉस्टल? ईमानदारी से सोच के बताइएगा। सर इसके लिए ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा गर्ल्स हॉस्टल। तो बस मैं यही आपको बताना चाहता हूं कि जब मार्जिनल सर्विसेज बड़ी हो जाती है, जब मार्जिनल सर्विस बड़ी हो जाती है तो बॉयज हॉस्टल सेफ नहीं रह जाता है, फिर उसके लिए गर्ल्स हॉस्टल ज्यादा बेहतर है। तो इसलिए गर्ल्स हॉस्टल में कौन रहेगा? सिर्फ लड़की है तो रहेगी, साथ में गुड्स के साथ साथ अगर जो मार्जिनल सर्विस जिनको कह रहे थे अगर वो एक्सीड कर जाती है लिमिट से तो फिर उनको यहां पे रखवा दिया जाएगा। ऐसे करके अपनी बात हो जाती है। बाकी सारे प्रोविजन कॉमन है, चाहे वो बिल ऑफ सप्लाई का हो, रिटर्न फाइलिंग का हो, बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करने का रहा हो, या चूज करने का रहा हो कि भाई आप ऑल इंडिया के लिए या तो रेगुलर लो या कॉम्पोजिशन लो, बाकी जितने भी प्रोविजन आईटीसी नहीं मिलेगा एंड ऑल, सब के सब प्रोविजन आपके कॉमन है। डिफरेंस मैंने आपको यहां पर बता दिए हैं। इसके बाद मैं आपको क्वेश्चन आंसर का वीडियो भी देने वाला हूं। वो क्वेश्चन आंसर का वीडियो आपने जरूर जरूर करना है। ये वाला वीडियो आप एक बार को भले स्किप कर दें, लेकिन आप क्या स्किप करेंगे तो देख लिया सर, हाँ वो भी मैं कह रहा हूं, रिवीजन वीडियो भले ही स्किप कर दें, लेकिन क्वेश्चन आंसर का वीडियो आपको किसी भी हालत में स्किप नहीं करना है। फटाफट पूरे जोश के साथ अपनी तैयारी को कीजिए, फटाफट जो भी काम निपटाना ना यार फटाफट निपटाओ। मैं आपको बताऊं, टाइम टेबल बना लिया करो, डेली का स्लॉट डेली का बनना चाहिए आपका। पढ़ने बैठो सुबह को कि भाई आज मुझे ये काम करने हैं, इतने से इतने तक, इतने घंटे में हो जाएगा। और थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी, अगर किसी काम को लगने करने में लग रहा है आपको यार तीस मिनट लगेंगे तो पैंतीस मिनट लेके चलो उसके अंदर, है ना। अगर लगता है कि यार एक घंटा लगेगा तो एक घंटा दस मिनट पकड़ के चलो आप उसके लिए, क्योंकि थोड़ा बहुत हो जाता है, ठीक है। क्योंकि अगर आपका टारगेट पूरा नहीं होगा तो फिर फ्रस्ट्रेशन पैदा हो जाएगी, थोड़ा फ्लेक्सिबल लेके चले।
लेकिन आपके आंखों के सामने घड़ी होनी चाहिए, जिससे कि आप क्या होगा, आप टाइम वेस्टेज से बचेंगे। जब हमें दिखता है कि बेटा पूरा दिन पड़ा हुआ है, काम ये वाला करना है, तो हम रोते गाते रहते हैं, कभी ये कहे कभी वो कर लिया, कभी ये ऐसे वैसे, टाइम वेस्ट करते रहते हैं। इसलिए डेली का टाइम टेबल आपका होना चाहिए कि आज मेरा ये टारगेट है, ये मैंने पूरा करना है। इससे आप एक मिनट भी अपना टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। मान के चलना किसी काम के लिए एक घंटा दिया है ना, तो भाई ये दिमाग में सेट कर लेना कि बेटा ये वाला एक घंटा बीत गया, फिर जिंदगी में कभी इस काम को नहीं कर पाओगे। This is a slot of one hour only to do this kind of work, that's it. क्योंकि ये निकल गया तो फिर दूसरे वर्क आपके आने वाले हैं, इसके लिए सिर्फ यही टाइम अलॉटेड है। ये मान के चलना दिमाग के अंदर, दोबारा फिर ये समय मिलेगा नहीं। इसलिए डोंट वेस्ट your time और फटाफट पूरी तैयारी के साथ लग जाइए, और एग्जाम बहुत नजदीक है। Thank you, thank you so much, bye, tata and love you, bye bye.